नमस्कार, आप देख रहे हैं फिलोसॉफिकल वर्ल्ड और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त राज राठौड़। दोस्तों, आज के वीडियो ब्लॉग में हम आपको ले चलते हैं जोधपुर की जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी के सफ़र पर। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो गाइज़, ये है JNU old campus का एंट्रेंस गेट और ये है सबसे पहली फैकल्टी कॉमर्स फैकल्टी। तो चलिए चलते हैं कॉमर्स फैकल्टी में। यह है कॉमर्स फैकल्टी की बिल्डिंग और यह है एंटी रैगिंग नोटिस और यह है वो बिल्डिंग जहाँ लगती है कॉमर्स के स्टूडेंट्स की क्लासेस और यह है कॉमर्स स्टूडेंट के लिए inquiry window. So guys that's all, इतना ही कुछ है यहाँ दिखाने के लिए। तो चलिए आपको ले चलता हूँ लॉ फैकल्टी की तरफ।
तो दोस्तों, यहाँ से शुरू होती है JNU की फैकल्टी ऑफ लॉ। JNU की फैकल्टी ऑफ लॉ मेरे दिल के बहुत करीब है, क्योंकि मैंने यहीं से फाइव ईयर लॉ की डिग्री ली थी। तो चलिए देखते हैं पूरी फैकल्टी। ये जो बिल्डिंग है वो किसी टाइम में फैकल्टी ऑफ आर्ट्स की बिल्डिंग हुआ करती थी, लेकिन अब फैकल्टी ऑफ आर्ट्स यहाँ नहीं है। अब फैकल्टी ऑफ आर्ट्स को यहाँ से शिफ्ट करके JNU के न्यू कैंपस में शिफ्ट कर दिया गया है। अब यहाँ सिर्फ फैकल्टी ऑफ लॉ और faculty of evening studies and faculty of commerce हैं। अब ये पूरी बिल्डिंग फैकल्टी ऑफ लॉ की है। आपको जो ये ठीक सामने हॉल दिखाई दे रहा है, ये एसएम के हॉल है, जहाँ यूजुअली एग्ज़ाम कंडक्ट होते हैं। और ये है एसएम के हॉल के सामने वाली बिल्डिंग। जब आर्ट्स फैकल्टी यहाँ हुआ करती थी तब ये डिपार्टमेंट फाइन आर्ट्स डिपार्टमेंट हुआ करता था, यानी ललित कला डिपार्टमेंट। अब इसको भी शिफ्ट कर दिया है। अब यहाँ से हम सीधा चलते हैं फैकल्टी ऑफ लॉ की तरफ। और ये है प्याऊ, जहाँ से स्टूडेंट पानी पीते हैं, और पास में ही है दक्षिणी मुखी बालाजी का मंदिर।
So finally we are at faculty of law यानी विधि संकाय। So here is office of faculty of law, student help office, जहाँ स्टूडेंट की हेल्प करने के लिए डिपार्टमेंट बने हुए हैं, जहाँ आप कागज़ वगैरह या डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करते हैं इसी विंडो में, एलएलबी और B A L L B five year law के। और ये आगे वाला ऑफिस है डीन ऑफिस, और ये है हमारा गार्डन, फैकल्टी ऑफ लॉ का गार्डन, जहाँ हम बैठ के खूब मस्ती किया करते थे।
तो ये चलते हैं अब लाइब्रेरी में। ये बहुत ईयरली मॉर्निंग है, सो लाइब्रेरी पूरी तरह से खुली नहीं है, लेकिन जितनी भी खुली है मैं चलो आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से हम एंटर करते हैं लाइब्रेरी में और यहाँ पे बैठ के हम पढ़ाई किया करते थे। और ये थी हमारी लाइब्रेरी। और ये लाइब्रेरी मैं अंदर से आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि अब मैं यहाँ का स्टूडेंट नहीं हूँ।
और ये है क्लासेज, जहाँ लगती हैं सारे स्टूडेंट की क्लासेज, और इसी बिल्डिंग में हमारी भी क्लासेज लगती थी। और ये है क्लासेस की गैलरीज अंदर से। और ये देखिए गैलरी के ठीक सामने बाहर वाला नज़ारा, एस एम के हॉल दिख रहा है आपको सामने। और ये है क्लासेस की गैलरी। सो गाइज ये तो थी हमारी क्लासेस, जहां हमने पूरे पाँच साल बैठकर पढ़ाई और मस्ती सब कुछ किया। और ये है यहाँ पर हमारी पुरानी लाइब्रेरी, जो एलएलबी के स्टूडेंट हैं वो यहाँ से बुक्स लेते हैं और फाइव ईयर लॉ के हैं वो वहाँ से लेते हैं। ये है प्लेग्राउंड और यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो ज़्यादा मैं यहाँ आपको नहीं दिखा सकता। और ये एस एम के हॉल के सामने वाली building. So guys that's all, ये थी हमारी फैकल्टी ऑफ लॉ। और I hope आपको वीडियो देखकर काफ़ी मज़ा आया होगा और आप यहाँ के नए स्टूडेंट हैं या नए एडमिशन लेने जा रहे हैं तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, हर चीज़ से आप फैमिलियर हो जाएंगे। सो गाइज चलिए देखते हैं फैकल्टी ऑफ इवनिंग स्टडीज़ को। और फैकल्टी ऑफ इवनिंग स्टडीज़ का यहाँ सिर्फ ऑफिस है और यहाँ क्लास, क्लासेस आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि क्लासेस जो है वो बीकॉम फैकल्टी में लगती हैं। Guys faculty of evening studies में ज़्यादा कुछ देखने को है नहीं, यहाँ सिर्फ आप देख सकते हैं फैकल्टी ऑफ इवनिंग स्टडीज़ का ऑफिस, जहाँ आप डॉक्यूमेंट सबमिट करवाते हैं। इनकेस आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करवाना है तो यहाँ करवाते हैं इस विंडो पर।
सो गाइज़, ये तो था JNU का पूरा ओल्ड कैंपस। और अगर आप यहाँ के एक्स स्टूडेंट रहे होंगे तो आप JNU को ज़रूर मिस कर रहे होंगे। अगर आप मिस करते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप नए स्टूडेंट हैं JNU में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं तो I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ हिट लाइक, एंड नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। सो I hope video आपको पसंद आया होगा। Thank you so much for watching.